पहला स्वाल, पहला स्वाल है जी हेड़ दिते कतना ते गौर करो, पहला पॉइंट है एक व्यक्ति जीदा जर्म 26 जनवर उनिसों कमंजानू रंगून्च होया है, जिस दे पिता उस समय पा आर्थ दे नागरिक ने वांच द्वारा पा आर्थी नागरिकता मननी जाओगी, आसी अपने जदो नागरिकता बाला टॉपिक पड़या सी, ओधे विच आसी पांज शे साथ आठ नौ, ये जड़े चार पंज आर्टिकल करें सी ना, तो ओधे विच आसी एही चीज डिसकस करी सी गी, कि जदो आसी स्टेप वाई स्टेप पा आर्थी नागरिकानों नाग जब आपना पहलगा आउट साइडर और ऐसे लाइए उनीश बीच ये जड़े जंगर विच होया एगा और जिस दी मा उस डे जर्म समयपार्त दीना अगरिक है पर पिता आपने पार्त दा नागरिक जर्मदरा पार्त दा नागरिक मनने जावेगा जड़ी सरिपनधूटत सब्सक्राइब आपने लेके तूप टूपट कित्या ने गीया इसार्विए दोजार में इंड्री स्टेट में पहले सवाल दिया सई ने ता अपना अंसर सी बाणना सी बोथ वान एंड टू स्टेटमेंट्स ने जड़ियां ओ क्रेक्ट स्टेटमेंट्स ने अगला पॉइंट है जी सिटिजन शिप एक्ट उनी सो पच्वंजा दे तहत हेट लिख्या विचों केड़े तरीके नाल कोई भी व्यक्ति इडिया सेगा के साड़े देस्टे वेच्ट तरीके ने जी दरनागरिकता है य। वह लेए सकते है जी बाइबर्थ, जनदवारा डेफिनेट्ली, रजिस्ट्रेशन द्वारा डेफिनेट्ली, राष्टूय करन द्वारा, पुदरती करन जा नेचुरिल य। येसी नालवी और by in cooperation of the territory ता इदे विच्छ जी आपा गाल करिए पहला पॉइंट सही हा दूजा पॉइंट सही हा तीजा पॉइंट सही हा पर चौथा पॉइंट नहीं सही हैगा क्योंकि एथे nationalization लिख्या हुया बच्चो एथे nationalization नो कई बारी कई बच्चे जल्दी जल्दे विच दी चीज आपाने डिसकस करी आपा क्या हासी नैचुरलाइजेशन जीनु आपा पंजाबी दे विच की बोल देयां कुदरती करण द्वारा बोल देयां ता चौथा पॉइंट रॉंग हो गया पहला दूजा तीजा ते पांजमा ता कित्थे है फिर आपने कोड़े सी ऑप अजमा जड़ा है पॉरेक्ट आप्शन है आगला पॉइंट देखो जी आगले केड़े साला विच सिटिजन शिप एक्ट उनी सो पच्वंजा विच सोध कीती गई है ता इस स्वाल नूं मैं मान दियां केड़े विच थोड़ी जी गड़बड होई है साड़े देश दे व गरोप देविच मैसेज करें के लाग चुकीए कई बच्चे नूं अई नहीं पता लाग रहा भी कलास लाग चुकीए कि नहीं माणा जाब पॉलिटी आले गरोप च भी करदो ते एदरवाले च भी करदो शुकरी है मनप्रित शुकरी है तो अगले केड़े साला विच सदू बाद फिर एे 2033 विच्विंजिए अमेंड किता गया उस तो बाद फिर हे fry Pig sque Amand किता गया उस तो बादो फिर हे 2015 विच्विंजिन वार्थ तर मेंड किता गया इस्वाने ने शॉबारी ता इस शेवारी साड़े देश दे विच जड़ा सिटिजन्शिप एक्ट है इनूं अमेंड कीता गया है श्यासी बन में तिन पंज पंदरां ते उन्नी ताई सारे ही आप्शन कोरेक्ट बाणने सी एदे नीचे कोर अप्शन बाणना सी जीदे विच एहे all of these answer जड़ा है साड़ा include कीता जाना सी ता ए भी तुसी याद रखना है कि साड़ा citizenship act किन्ने वारी अमेंड हो चुक्या है six times अमेंड हो चुक्या है इनूं तुसी ख्याल चरखोंगे आगला point students पार्ती सविदान दी हेठ लिखियात रामा विच्चो केडी तारा पार्त विच्च नागरिक्ता देनाल सबंदत है ता सानू सारे नू पता है कि साड़े पार्ती सविदान दा पाग दूज्जा जड़ा है जिदे विच आर्टिकल पंज तो ग्यारा ने ए नाग रिकता देनाल सबंदत है और जापा गल करिये सतारा तो भी आर्टिकल एहे फंडामेंटल राइट्स दापस हिस्साने गे जापा गल करिये एक तो चार नंबर आर्टिकल ए साड़े देश देविच स्ट्रेट्स और यूटीज दी गल कर देने और जापा गल करिये आर्टि मैच करने ने बहुती असान आर्टिकल ने जी दे विच आसी औरेड़ी काफी चीजां अपनी क्लास दे विच पड़ चुके यां सब तो पहला पॉइंट की है कि पुझ व्यक्तियां दी नागरिकता दे अधिकार जो पाकिस्तान बनके पार्त आ गए सी मतलब राइट टू सिटिजन आप सर्टेन पर्संस फो हैब माईगरेट टू इंडिया फ्रॉम पाकिस्तान ता आसी जदो साड़ा नागरिकता वाला टॉपिक पड़या सी ओदे विच आपा ने जदो आर्टिकल कवर करे सी मैं तो अनू दस्या सिगा कि केड़े केड़े आर्टिकल दे विच केड़ा केड़ा कॉंसेप्ट है जड़ा वो डिफाइन कीता गया है तो जी आपा गल करिये जड़ा पाकिस्तान वाला सिस्टम सी ए बच्चो केड़े नंबर आर्टिकल दे विच डिफाइन कीता गया सी आठ नंबर आर्टिकल दे विच डिफाइन कीता गया सी तो एनू अपा आठ नंबर आर्टिकल नाड मैच कर दे यां दूसरा पॉइंट देखो किड़ाईगा परसंस वोलेंटरली एक्वारिंग सिटिजन ओफ एफ फॉरेंटरली नौट टू भी सिटिजन जेड़े लोक त्या अनल देखो जेड़े लोक आपनी मरजीदे नाल आपनी मरजीदे नाल किसे होर देश दी सिटिजनशिप नो एक्वार कर लेंदे नि ता ओ दा मतलब ओ वोलंटरली दा मतलब की दा आपनी इच्छा नार्पा आर्ती नागरिक्ता जड़ी है उन्हों छड़के जारे ने आसी एपॉइंट पड़या सी ना कि आटोमेटिकली जदो तुसी किसे हूर देश दी सेटेजनशेप एकॉयर कर ली ता तुसी वोलंटरली अपनी मरजी नार पारते दी नागरिक्ता नू लूज कर गे ता ए आर्टिकल नौ नंबर च लिख्या हुएगा सबीदा आन दे शुरू हून दे नागरिक्ता स्बीदा आन स्टार्ट हुए आर्टिकल पटिकल देनाड जिदे विचा आपने नौ इस सबी जनवरी उनीसो पंजा तक कौन कौन पर्सन पार्त दा सिटेजन सी जन नहीं सी चीज क्ष्यार्ट ने अगला पॉइंट की है राइट टू सिटिजन शिप आफ साइटेन माइग्रेंट्स टू पाकिस्तान के उश्क राइट ने जड़े ओना माइग्रेंट्स नो दित्ते गए ने जड़े पाकिस्तान दे विच चले गए तैसाड़ा आर्टिकल सावन सिगा तह इना नो आसी अकॉर्डि सिगा माइग्रेटर दा आर्टिकल शेया माइग्रेटर दा आर्टिकल शेय ए टेचेंड चान चान तो इटेक है से आर्टिकल फैरी कन्फ्यूज होया मैंने पता तुसी नो मैच कर लिए ठीक है अगला पॉइंट आजी साड़ अग्र काथना ते गौर करनी ए और जिशनली दा सिटिजन्शिप एक्ट नाइटीन फिफ्टी फाइफ ऑल्सो प्रवाइड़ फॉर दा कॉमन वेल्थ सिटिजन्स जेडे मूल रूप दे विच जिड़ा सिटिजन्शिप एक्ट उनी सो पच्वंजा एदे विच राष्ट्र मंदल नागरिक्ता लई भी परदान मतलब र जिड़ा साथा शुरू दे विच उनीसोपच वंजा वाला एक्ट सी एदे विच की असी चॉमट वेल्थ सिटिजन्स दी गंडिकरी यह डेफिनिटली करी सी उसी truths दी पहला पॉंट सही यह और दूसरा पॉंट पुछा गया कि किते नकिते जिड़ा सद्ड़ा दोफ जार गाल्ला उन नहीं करी गई ता अपना पहला पॉइंट ओनली वान ऑप्शन सी जड़ी ओ क्रेक्ट बाण जानी सी की हो गया चलो चलो बाद चो गल्लां कर लिए तोड़ा पेपर है देते त्यान दो अगला पॉइंट की है दरेक्ट ओफ मेंडमस हुन देखो जड़े बच्चे कई बच्चेनों मैं मन दियां प्रॉब्लम आ दियां अंग्रेजी पंजाबी देविच आया हो जाओ कोई मुद्दा नी आसी कई वारी ओ शब्दी नी पड़े हुन दे पर तुसी आप देखो भी जदो तो अनू कलास दे विच पड़ा आया जान्दा मैं कोशिश कर दियां कि मैं दो में ही पशा मादा जड़ा सुमेला ओ लेके पड़ा मां क्योंकि किते ना किते कई टर्म्स जड़े थुड़े हाई-level questions बननगे उनना नू तो अनू अंग्रेजी चे समझना ज्यादा असान होगा comparatively पंजाबी दे ताँ जिमें तुसी रिट्टां वाला सी टॉपिक पड़के आये मैं तो अनू नाल नाल रिट्टां लखाईयां ने के पाई एनू मेंड़ा मस केंदे ने एनू सर्टे करेरी केंदे ने जा इनू असी होर होर तरी के नाल जान देयां ता इदे विच्च सानू उस चीज़ दा समझ आ जाना चाहीदा सी बाइदा वे ऐसी पड़ देयां दा रिट्टाफ मेंड़मस मेंड़मस दी रिट्ट हुं दिये जड़ी ओ सिर्फ जुडिशल अथॉरटी दे ही बुरुद नी हुं दी बलके अड्मिन्स्ट्रेटिव अथॉरटीज दे वी बुरुद हुं दी है वेलकुल जी जड़ी साधी मेंड़मस रिट्टा ओ आसी पर शाशनिक अधिकार ना दे बुरुद भी पासा कदेयां और जड़ियां साधीयां न्याइक अथॉरटी जड़ी ओ सिर्फ जुडीशल और क्वाजी जुडीशल अथॉरटीज दे वरुद जारी कीती जान दी है ता एवी पॉइंट आपना सही है ता इनन दे विच आपना दोने पॉइंट बोथ वन एंड टू पॉइंट्स जड़े हैगे ने ओ राइट पॉइंट्स बनगे ता जे आपा इस कॉइंट्स देखिए ता दोमें स्टेट्मेंट्स सही ने और मैंनू लगदा भी इस कॉइंट्स तो तो अनू थोड़ा जा रिट्टा दा होर भी पता लगया होगा कई टॉपिक अजे है ने जदो उनना नू आपा कलास दे विच डिसकस कर दे या ता उनना पॉइंट्स दे खास करके केड़े टॉपिक दे उपर इंप्लीमेंट हुन दे रिट बाले टॉपिक दे रिट्टा नू समझना बड़ा असान है पर जो दो रिट्टा दा स्वाल हों देगा ता ओधो अनेका टाइप दे सान्नू नमें पॉइंट पता चल देने तां करके इस स्वाल तोड़े पेपर दे विच पाए गए सी तांके तो अनू इना सबंदत होर पॉइंट पता चल दे रहें अगला पॉइंट है हेड़ देते काथना ते गौर करू सविदा आन दे मूल्ट अंचे दी उलंगणा दे अधार ते नौमी अनू सूची विच निजम शा नून नू सफलता पूर्वक चनती नहीं दित्ती जा सकती ता आपानू दो पॉइंट लौ मेकिंग दे नार पुछे गए नेगे सब्तों पहला पॉइंट ता एया वी जिडा साधा नौमा शडियूल आ एनू असी जदों वी ए साधे देश दे विच लैंड रिफॉर्म न आता है बिल्कुल सही आ नौर्मली की कहा गया के नौमी अनुसूची है ना जेड़ी ए बहुते जगाते कोट दे विच जाके चैलेंज नहीं हुंदी पर सिर्फ एको पॉइंट ते इनू असी चैलेंज कर सकती है जे साधे देश दे विच मूर्ट अंचे बेसिक स्ट्रक् जे साधे पार्त दी संसद कुछ भी अजेहा कनून बनाउंदी है जो के साधे देश दे विच मूर्ट अंचे नूँ पर बाबित कर दे ता फिर उनु असी डेफिनिटली चैलेंज कर सकती है ता साधा सेकेंड ऑप्शन गल्त हुंदै ओनली वन ऑप्शन जड़ा है वो करे टावे दी अजादी प्रेस दी अजादी शामल है विल्कुल सही साधे पार्ती सविदा आन्दे विच आर्टिकल उन्नी दा वन जड़ा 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 सब कलॉज है एदे विच आसी दित्ता हुए है राइट टू स्पीच एंड एक्स्प्रेशन ता इदे नाली बैसे आसी अलग तोरते किते भी मीडिया प्रेस दी अजादी दी गल ने कीती पर उन्नी एक नंबर जा उन्नी ए नंबर दे विचर जो आसी राइट तू स्पीच एंड एक्स्पेशन दी गन्टे विच प्रेस दी अजादी दी गल इंडिरेक्टली करी गई है तए पोईंट सिख जदों आसी अपने देश देविच पार्ती सविदान देविच कदे भी तार्मिक स्तंतरता दी गल कर दियां तो उत्थे लिख्या जन्द है कि साड़े पार्ती लोकानू किसे भी तर्मदे लोकानू ओस तर्मदे रिलेटर जो वी रितिरवाज ने जो ट्रीशन्स ने ज पूसरा पॉइंट भी सही है तीसरा पॉइंट है समानता ददकार किसे भी वपार जा कारोबार नू जारी रखन ददकार है यह बिल्कुल गल्त है समानता देदकार दे विच्चा सी कदे भी किसे वपारी जा कारोबार दी गली ने कीती जदों आसी समानता देदकार दी गल कर देयां जदों आसी राइट टू एक्वालिटी दी गल कर देयां चौदा तो लेके ठारा नंबर आर्टिकल ने चौदा नंबर एक्वालिटी बिफोर लौ एंड इकुल प्रटेक्शन ओफ लौ पंदरा नंबर पंच टाइप दियां समानता मां सोला नंबर रुजगार दे समान बॉक के स्तारा नंबर शुआशाद दा खातमा ते अठारा नंबर आ उपादियां दा खातमा ता आपका कदे भी एह नहीं कहा भी किसे भी बपार जा कारोबार नू रखन दी जाद दी जा समानता सी दे रहें यां सो अपना थर्ड आप्शन जड़ा है ए अपना अप कर लिए थोड़ा जा आलो जी रिटान दितीयां हुए अने रिटान केड़ी की दिन आर रेलेटर है इन्हों आपस दे विच मेल करने सबतों पहला पॉइंट है हेजिए सकॉर्प्स हेजिए स्कॉर्प्स होधो लाई जान दी है ज़ब दोल आई जान दी है आप पने की पड़े आ से पहली रेट देवेच जड़ी हेबेस ऊंब्स से जदोभी तॉननु बिना कारृण दस से बंदी परतक करन जदोभी तॉननु बंदी बंहा जा जान दा हो दा कारण मेंडमस रिट है कि जन तक फरजान दा परदर्शन ना करना मतलब जदों आसी अपनिया पबलिक ड्यूटी जिनू लेके मुकर देयां जो सरकारी अधिकारी ने जो सरकारी आफसर ने जे ओ आपना ओदा प्रॉपर तरीके नाल नहीं संबाल रहे अपनी ड्यूटी प्रॉपर दा की मतलब है जदों वी आसी किसे भी अजेहे सरकारी ओदे नू ग्रैन कर देयां जीनू के आसी प्रॉपर तरीके नाल लेजिबल नी ग्रैन करन देली होन जे मैं आसी उदा आरण लई सी भी तुसी कई वेरी थुनू कोई कह दे विपाई तुसी 25 लाखर पिया दे दो जैसी तुनू मास्टर लबा दे आंगे तो दुबाद पता लगे विनाता तुसी पेपर च बैठे हो ना तो ड़ा रैंक काया है ना तुसी पेपर क्वालि प्रिंडेशन होई है तक क्यों वरंटो दा मतलब की हुंदेगा जन तक दाफ्तर ता गैर कनूनी कब जा अगला पॉइंट सर्टियूरेरी दा मतलब की हो गया के जेडिया साधिया हे ठलिया अदालता ने उपरली अदालत वल्लो हेठली अदालत नू किसे भी तरीके नाड उलंगन करण ते जड़ी रेट जारी किती जान दीया है ओ अपनी सर्टियूरेरी रेट हुंदीया है ता एदे क्वाड़ेंग अपना जड़ा ऑप्शन सी ओ भी ऑप्शन करेक्ट बाणना सी इनू तुसी अपनी जगा जग जित्थे भी तुसी नोट डान करने हो कर लो मै अपने देश ने जड़ा जड़ा मेंटल राइट्स ग्रांटे अंडर अर्टिकल 14 और 19 अफ दे कॉंस्टूशन आर जड़ो असी हत्या आर बंद बलांदी गल कर देयां आंड रेबेलियन आंड फोर्सस सेम चीज़ को रिलेट कर सकते हो आंड रेबेलियन एशब्द मैं त जड़ो साड़े देश दा युद्ध किसे बारी देश ना लग दै और दूसरा जड़ा है ओ केड़ा पॉइंट सीगा के इंटर्नल डिस्टर्मेंस जिनू असी चताली मी सोद उनी सो ठत्तर दिन आड बदल के की करता सी आंड रेबेलियन करता सी ठीक है कोई जकर नहीं मैं करूंगी न जदो आपनिया क्लास लागा टीम है तो नो वेदा आंसर्स जड़ी पीडियेफ है ना ओ तर डे गुरूप दे विचे शेयर कर दूंगी उदे नाल जो टेस्ट देविच कोई अप्शन है दुरुदर होए ने जो तो टेस्ट दा मुद्दारे है कई बरी ना जमें स्वाल वड़े सी मैंनू पता है प्राबलम आई हुनी है कई बरी एक स्वाल है ने जड़े एक पेज तो अगले पेज तो जबर जम्प करदा ता को गया आमड रबेलियन अमड़ की हो गया तो पाई और मतली नेशनल ऑगन्सजी लगी ए अप्लाब्द है अगर्पोर भी बलावानट है इस से और उनी यह ज्लाब्द भी बिल्कुल व्लाब्द है तो गयत नीशनल जोग्ए तो डियेंट कि दो ऑइस सुद्स दे मुखी दे विवेक ते उपलाब दे यह बिल्कुल गलत है हाँ बिल्कुल साधे देश दे विच जदों भी पार्लेमेंट कोई न कोई जेहा कनून बनाओं दी है पार्लेमेंट कनून बनाओं ते ही इना चीज जांदा जड़ा इंप्लिमेंटेशन हो पाऊगी जदों भी असी अपने देश देविच नैशनल एमर्जेंसी दिगाल कर देयां हथे आरबंद बला दे सबंदरू देख देयां ए चौदा ते उन्नी नंबर आर्टिकल सिर्फ उस केस देविच अवेल होंगे जदों कोई पार्लियमेंट कुन अधिए हेबी सकॉर्प्स नाम दी रिट ए इनू कौन इशू कर सकता है हेबी सकॉर्प्स रिट नू सिर्फ सुप्रीम कोड ते हाई कोड इशू कर दिया ने और सानू एच चीज वैसे भी सब नू पता कि जदों आसी अपने देश दे विच रिट्स दी गल कर देयां अगला पॉइंट देखो जी जूम कर दिये हैं लो जी नेक्स्ट पॉइंट आसी मैच करना सी सब तो पहला किये जी साड़े कोड़े लिबर्टी ओफ थौट्स एंड एक्स्प्रेस्चन्स विचार अते प्रगटावे दी अजादी विचार ते प्रगटावे दी अजादी स्तांतरता ते प्रगटावे दी अजादी समानता कितर गये स्तांतरता स्तांतरता किते हैं पहली मैच हो ग्या घार्टी दूसरा फंडामेंटल राइट के डा साधा जी दूसरा फंडामेंटल राइट राइट टू फ्रीडम ओधी गाल कार निया बोलन ते प्रगटावे दी अजादी अच्छा है थोड़ा जाना ठीक है ठीक है ठीक है उन्हां मैंनू सामझ जाया विए अप्शन टेड़े करके प पड़ो और ब्रीकी नाल पड़ लाइनू लिवर्टी अफ थार्ट्स एंड एक्स्प्रेशन फ्रीडम आफ स्पीच एंड एक्स्प्रेशन बेकिंग स्पैशल प्रोवेशंस पर विमन एंड चिल्ड्रन प्रोटेक्शन आफ इंट्रस्ट आफ मिनोर्टी सारे विचार अते प्रगटावे दी अजाधी लिवर्टी और थोट्स एंड एक्स्प्रेशन एसर्ड प्रस्तावना दे विच्छ है इसर्ड़े ऑगला पॉइंट है थूड़े बड़ा पॉइंट है चीक है हाँ जी मैच कर दिया देख देख दिया फिर किद धर मै जंड़ है अगला पॉइंट है बोलन आते प्रगटावे दी अजादी ए साथा किड़ा दिकार है राइट टू फ्रीडम फ्रीडम आफ स्टीच अंड एक्स्प्रेशन्स राइट टू फ्रीडम दे विच्छा किड़ा आटिकल सी उन्नी उन्नी दा ए नंबर पार्ट है जड़ा मेकिंग स्पेशल प्रोविजन्स फार विमन एंड चिल्डरन असी खास्त और ते और तांते बच्चां दे ली वुशेश जड़े प्रबंद कर दियां एक इत्थी है जी सड़ा इक्वालिटी एक इड़ा सड़ा इक्वालिटी आजो जी पंजमे ते अगला प्रोटेक्शन आफ इंट्रस्ट ऑफ मिन्योरिटी इस कट गिंटी दे इंट्रस्ट नो एजुकेशनल त्यासी कल्चरल राइट दे विच कर देयां ता जड़ा तोड़ा क्रॉस है इन्हों मैच कर लिए जड़ा भी ऑप्शन तोड़ा बंदा हुया ए ऑप्शन तोड़ा सही बन जूगा एदा बन गया जी तो ड़ा तीन नंबर है एदा तीन नंबर सी ऑप्शन चवी ए फिटीक बिड़ा बन गया जी एक नंबर हो क्रेक्टों शों तो आप्षिव पर चौन नहीं खंदा आर्टिकल 15 पर सोशली एंड एड्यूकेशनल बैकवर्ड क्लास आर्टिकल 15 विच की दस्याग आशी पंज अदार्तेस मानता मंदी गल कर दिया बाक्या पदेख दिया आर्टिकल बाई निवारक नजरवन्दी देता है शरक्थय प्रो बाकी सारे जड़े हैगे ने उस सही ने आसी आर्टिकल 16 दे विच्चर रोजगार दे समान मौक्यां दी गल करी गई या किसे भी वेमन डिस्क्रिमिनेशन दी गल नहीं किती ता साथा जड़ा आर्टिकल डी वाला पार्ट है ए जड़ा है मेल नहीं खाउगा सो डी बेलकुल डी जड़ा है एहे रोंग आप्शन होगा डिस्क्रिमिनेशन वाला ठीक है आगले पॉइंटे चाल दे आगला कोशन है जी साथा कोशन ही बड़े ने पार्ट दे सभीदा आंदे नुशेद 21 दे वेच्च दरसाए गए जीवन अते निजी सतंतरदादा दाइरा पिशले सालां विचे काफी वद्या है ठेट लिख्यां विचो केड़ा भी इस रख्या दे अधी नहीं हो सकता जड़ों आसी साथे पार्ती सभीदा आंदे विच्च फंडामेंटल राइट्स दिगल कर दे यां कई फंडामेंटल राइट दे जड़े एकिक आर्टिकल है ये बंद कररन जिमन के आसी अर्टिकल इक की देखने करो एकिक आप इबेटी जिए पर्सोनल लिबर्टी न भर प सμέक्ट के मिअन कवर कर रहे हैं इस टो बिना जिडा सब दाइट पूश Donc सब्सक्राइब कर रहे हैं और टाइम तो टाइम बहुत कुछ डिफाइन कर रहे हैं और टाइम बहुत सारी चीज़ां आर्टिकल एक इच दरसाइयां गया नहीं दरसाया गया राइट टो गुड़ हेल्फ बिल्कुल अपनी मर्जी अपनी से तो दा जिमें मर्जी तेहां रखे दिस आर राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी सेकेंड पॉइंट आप बाद मोड़ बसे बेली बंदू अमस्दूर दा कार वेलकुल जी कर सकते हैं समझा थे तहा है तो बोनस जा महिगा इपत्ते देवे करना तक बिलकुल उना सदना नहीं नहीं राइट अंडर सभाव बोनस और डियर्नेस अलाउंस एंनी हुजग लाइबलिफ आप बलकुल आ से उनना सारीयां चीजां द्वारा राइट टू लाइबलिफ रखदेयां साधे रोजी रोटी कमऌन दा साधन रखदेयां जडियां चीजां लीगल नही है गियां ता अपने को ले डैफिनिटली डी अंसर क्यों कर रहे हूं आसी उन्हा साथ ना द्वारा रोजी रोटी कमा सकने जो गैर कनूनी अनतिक ते जनतक नीती दे विरोध नहीं हन मतलब जड़े इलीगल है इमौरल है जा अपोजड टू पब्लिक पॉलिसी है इनना दे बरदा सी जड़ा अपना रोजी रोटी यह कमा सकते हैं मतलब जी अना दे बरद नहीं है गाँ अच्छा ठीक है ओके ओके ठीक है ठीक है ठीक है सी आप्शन आओ गया दा ओहो हो हो तो केसा अपा खरांगे बट फिर भी मेरा जी कर अभी मैं स्वाल पादा ताके छुनूं अले क्या पता लगे अच्छाचा कैसल दा काफी इंप्वॉटेंट हुनंदा आजी नहीं इंप्वॉटेंट जजमेंट्स करांगी ज़टा साड़ा पर पड़ी पुछए जंदा है ओंटर जेई मां इसकिरेश ऑन जागए इस तो तरीक होगा जदो वी जजमेंट दा जिन केस पिछले साल कॉश्चन हाया सि के सब्टू सेकेंड नमबरा खिए तuba के सिज़ा बड़ा केस केरा सी तब बड़ा केस सब्टू बड़ा सिगा केश अमनंद भारती केस तो तीरा जाज़ जाज़ सिगे उस्तोबाद सिगा ग्यारा जिदे वीच गोलकनात केस वह विद आप राखमा करण सबंदी इन्हों डिरेक्टरी याद रखना है इन्हों और किस तरीके नड़ याद करण दा कोई फैदा नहीं उस तो बाद है मिंद्रबा मिल्स केस सिगा जुडीशल रीवियूज दे रिलेक्टर ठीकिया जी के जुडीशल रीवियूज उन्हों दबारा जान पाई जावे गोपलेंड केस जड़ा है गएगा एक इदिनार सबंदत सिगा कनून द्वारा स्थापित पर के रहा प्रसीजर स्टेबलिश्ट वाई लॉग जड़ा सी जपान तो कॉप्ति करया सी एदिनार लेटर सीगा और जड़ा साधा शंकर परशाद केस सिगा ए पार अगला पॉइंट है पार्त दे सविदा अंदे पाग तिन विच मौलिक अदिकार अंदेनार सबंदत वाख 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 तरा मांदे तेहेत हेट लिखें विचो किस दा जिकर कीता गया कुशनी पुच्छा जड़ा साथा फंडामेंटल राइट हो पुच्छेगा और विके अगला करिये ता शुआ शाद दा खातमा है गया शरलेखा दा खातमा है गया तर अंदे पर चारली टेक्स दा करन दी जादी हैगी है काट गेंड़ते अंदे हितना दी सरख्या बलकुल है ता सारे साथे फंडामेंटल राइट ने वान टू फ्री एंड फूर हैं उदो बह स्क्रीन शॉट नि लै सकते बेकर स्क्रीन ते मैं भी आरी ना फर दा सिक्यूरिटी पर पस ठीक है तुसी किसे टीचर दी पिक्च्र निला सकते तां करके स्क्रीन शॉट्स मनाव छूअ ठीक है लिखो सबीधान दे कहलो के प्रभु सत्ता थे खांडता थे हात विचिक बाज़ पवंदिश देदकार ते लगाई जा सकती है देखो जी वस्टन पड़ो आजो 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 18th question ते 18th question low in accordance with the text of the constitution सबीधान दे अनुसार a reasonable restriction in the interest of sovereignty and integrity of India can be imposed on the right to साड़े देश दे विच्च रिस्ट्रिक्शन दा मतलब की हुंदागा पवंदी लोना कादे सबंद दे विच्च विच्च सौवर्निटी सौवर्निटी दा मतलब की हुंदा रजे प्रभू सत्ता और integrity दा मतलब की हुंदा अखांड ता इना नू लेके जदों आसी कोई भी पवंदी लोनी है तक इस तरीके नलो पवंदी हो सकती है हां जी हर दीप जी कोई गर नी चलो पड़ दियां एदा मेरकोली जवावता सिवाटाइड मेरा स्क्रीनशोट की करने दूसी हां जी केड़ा पॉइंड आंसर दसो मैंनू आंसर एटींत क्वेश्चन दांसर तुक्की लादो आजो आजो एटींत क्वेश्चन दांसर जदो आसी आपने देश दे विच प्रभू सत्ता ते खांडता दी गल कर दियां ता साड़े देश दे विच केड़े एक मौलिक दिकार देओ पर एक वाजब जी पवंदी लाग सकती है केड़ी फ्रीडम टू स्पीच एंड एक्स्प्रेशन आसी आपनी जवान ते कंट्र ज़र सब्सक्राइब गला और सब्सक्राइब घंज क्राइब लुद्य ज़र्च कर देब करने को सोल सकता और हां सकते थी हांजी देङ एंड़ा तर्म डबल किया पारडी एक टर्म है अंडर दा टर्म डबल जियो पार्डी एंप्लाइड इन आर्टिकल ट्वेंटी ऑफ इंडिया अपर्शन मतलब जदो असी अपने देश दे विच आर्टिकल भी दी गल कर देयां आर्टिकल वी साट है फंडामेंटल राइट दा ला अक आर्टिकल टासन नो एक टायम टे एक सजा एक घळा ने आसी उनु डबल टाइम पाड़न डबल टाइम सजा नहीं कर सकते तैदा की मतलब है सीया ठीक है हां थोड़ा जा समझ ब्राड अपना करना ही पोगा दोबारा परिश्मेंट डाफिनेटली दोबारा परिश्मेंट ठीक है तो ए थोड़ा थोड़ा लॉजिकली सोचना भी पो सोल आफ इंडियन कॉंस्टिटूशन मन्या जांदा है आतमा मन्या जांदा है इदे तहता आपा स्प्रेस्पिकली बाकी दे फंडामेंटल राइट्स नूँ प्रोटेक्ट करके रख दियां बिकस सुप्रीम कोड देवी चासी जानने या आर्टिकल 32 नुबरत के अगला प तार के पर सुगालत लगदा तारा बत्ती मॉलिक दकारांदी अलंगना दे वरुद्ध प्रवाब शाली उपा परदान कर दिया सुप्रीम कोड नहीं जान दे तारा बत्तीनु बरत के प्रवाब उपाता है विजे किसे बंदेनों कोई या कोई फंडामेंटल राइट नही प्रवाब्लम है क्वेशन पढ़ना ही नहीं आ रहे है प्रॉपर हना जलो कोई गालनेट्स हो कि हुझ शिखो तुसी ए यह जरूरी है आपने सारे मतलब जो अपनी प्रेपरेशन दी जर्नी यह एदे विच्छ एहोजे टेस्ट जड़े हैं ए एठ टेस्ट होंगे जिना चो एक हो चुकिया एक अगरा हफ्ता आः हफ्ताशड के अगले हफ्ते होगा उस तो बाद जड़े पंज बाकी रहेगे तिन्नापा विच्छ विच्छ लमांगे जड़े पंज बाकी कर लिए उस तो बाद लबांगे ता अजे है टेस्ट तो नो मेंटली जगौन गे भी क्वेश्चन पढ़ना कि में है और सब कुछ है जदो मैं एक्स्प्लेइन कर दी है उदो सब कुछ आ जान दा विहां जी आ कर यह सी जदो सवाल लिखया हुंदा उदो प्रॉब्लम होंद है लो जी 21st question जड़ा है आप आई स्टार्ट कर दिया सब्तों पहली कर लाएं केड़ा सही मेल खंद है कैने है भी स्कॉर्प्स रिट्टा जड़ियों निजी वेक्तियां दे ब्रॉद्ध ही हुं दिया जदों साथे कैलो के की लिख रहे हूं हाना एही हो रहे ना बेलकुल एही हुआ तो डेल आल क्यू रांटो दालतां दे व्रद्ध प्लाबदा गलता शर्टेरी दी लेक्त बेलकुल आप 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 आया नहीं कहांदे कि बाडी ने सोटेरी दी रेटा कोट्स ने रेटाप प्रवेशन अबेल अधर्शन नो तापना केड़ा को श्चन आगया प पता की हुंदा जडी तो डडी आजे ता के कोश अध्या पकानों भी सामझनी आया ते कोश बच्चानों भी सामझनी आया वी जेडा साड़ा कॉंपेटिशन दी प्रेपरेशन आला काम है न यह सिर्फ सलेबस कमप्लीट कारना नहीं हां जस दिन साड़े अध्या पकते करके निकल आजे इस दिन हैं रंक भी हासल करांगे एक पूरी प्रॉपर एक प्रॉपर प्रॉसेस है कॉंपोटिशन उपरा करना सले बस जैसी त्यारी सौ परसंट मानके चाल देयां सलेबस पूरा करना सरफ शत्तर परसंट कुमित कै बाकी सब्सक्राइब करें अगला पॉइंट है विच्छों केड़ा एक सबंद ठीक है एवी केस ने अपने इंद्रास्वानी केस आगया मिंद्रबा मिल्स केस आगया मेनका गांदी केस आगया पॉच्छा गया केड़ा मेल खंद है इसमेनकांदी केस सब्सक्राइब करांगे कब रोना नहीं कोई गल नी एकवरी एज़ याद कर लो वैसे भी एफेक्चल टॉपिक का राइट टू लाइफ जीवन दादकार किस तो पैदा हुंदा है हां जी राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी केड़े आर्टिकल दे बिच्चा है राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी देखो अच्छा कोशन है देखो जी राइट टू लाइफ किस तो पैदा हुंदा है कई वच्चे सिर्फ एडनाक देखके टिकलोंगे आर्टिकल एकी तेस विच मरण ददकार शामल है मरण ददकार शामल नी है गा राइट टू लाइफ तूसी एक फिलम देखी हुनी है आश्वर फ्रीड़ परीड़ाइज्ड हो जान्दा जदो कंप्लीट परलाइज्ड हो जान्दा ओकोड तो मंग कर देख्या के मैनू राइट टू दाय देता जावे ता एए ऐसी इक़्की नंबर आठीकल चुनी दिखता हो या कि अपनी मरजिनल जियों भी सकते हैं मरभी सकते हैं स संसदे कुनून दी लोकाल उपलाद खासत और जिस्वधान विच परजान कीता गया प्रग्टावे दी जादी दे विच निश्चिता हुने अपा करके हटे राइट तु फ्रीडम एंड एक्सप्रेशन आर्टिकल उनी दा वन क्लॉज जड़ा है एंडिरेक्ट ली प्रैस द देश दे विच एमर्जेंसी लग दी है ता सविदा आंदी केड़ी ता रहा है जड़ा आर्टिकल कुछ समय देली सस्पेंड कर दिता जांद है ता सानू सारे नू पता है आर्टिकल उन्नी और केड़े सस्पेंड बहुत रियर चांस ते हुन देने वी ते एकी नंबर पार्ति सविदा आंदे पाग चौथे दे विच्च और एदे विच्च सी देखने वी इना दे विच्चों केड़ा राजनीती दा नरदेश कसे दांत नहीं है पहला देखो जी एक सार सेबल कोड यूनिफर्म सेबल कोड आर्टिकल 44 पार देर आर्टिकल 44 यूनिफर्म अगला पॉइंट है राजनीती देश किड़े किड़े शामल नहीं आपनों ही पुछा गया लिख्यां दे विच्चों जड़ा DPSP स्ट्रॉक्चर अधे विच्च केड़ा केड़ा पॉइंट जड़ा है उस शामल है तदेखो जी सबतों पहला नागर काली सार सेबल कोड बेलकुल कार्जपाल का तो नियापाल का वकरा करना आर्टिकल 50 वेलकुल राश्ट्री मात त समार कांदी जड़े भी साथे प्रोटेक्शन ऑफ मुर्नमेंट्स ऑफ नेशनल इंपोर्टेंट बिल्डिंग्स दी सरख्या करनी यह भी बलकुल है सो आर्टिकल वान टू टे थ्री ऑप्शन वान टू टे थ्री दी ऑप्शन शाबाज इता सान सी आयंवेरी सी भी रेक स् अख लागदा विच आव दफॉलिंग्स आर इंक्लूड़े निदे लिस्ट ऑफ फंडामेंटल डूटी इंदा कॉंस्टूशन असी फंडामेंटल डूटी देकल लिस्ट करी सी जिद्वीच आसी 11 फंडामेंटल डूटी इस पढ़ियां सी इन देविचो किड़ा किड़ा फंडामेंटल डूटी देविच इंक्लूड़े एह हुजा स्वाल साथे पेपर देविच आकसर पुछले जानता है कि हेट लिख्या विचो केड़ी केड़ी फंडामेंटल डूटी है सब तो पहला सबीदा अंधी पालना करने दाश्या ते संस्थामादा स्तिकार कारना ब सब्सक्राइब लिए अप्ष्ण इस दग्रेक्ट आप्ष्ण अ कि शाबाज आ हुजे स्वाल ता तुसी मैंने पता देड़ देओंगे ठीक है ता एही या व्योंते बाकी बैठे उन्टे तुसी मेंटेज पेपर चाकले आते चाकलिया अना आहें हुजे बस तीन अंपर क प्रापटी देख्या कार नी बेलकोल पहला तीजाते चौथा है कोई ऑप्ष्ण बी ऑप्ष्ण पहला तीजाते चौथा पहला तीजाते चौथा अगला स्वाल पार्ती स traps श्यख्तर गया संदार समारिस संग कमेटी थी सफारिश थे यंटे हैड चौथा एडकी आधिक प्रेजंट ग्यारा ने जी जोड़ेगा श्यासी मी सविदानक सो दो जार दो दे तहत जो के शेतों चौदा साल दे बच्चाली एजुकेशन दी गल कर दिया है सही हो गया सही हो गया थड़ी फॉस्ट पॉस्ट नांसर भी आंसर ठीक है नेक्स्ट कोश्चन अजी सरकार्द एक संसदी रूप विच मंत्रियां द्वारा ने जोगते थे ना पार्लिमेंटरी फॉर्म आफ गवर्नमेंटर्व आफ गवर्नम आती ऑठों दी कार्जपाल का देविच गूड़ा सबंद हो गा यह अपा दो चीजां पढ़ियां सी एक पड़ा सी राश्ट्रपती शाषन परनाली तेक पड़ा सी संसदी शाषन परनाली मतलब नेगाल कि पुछ यह तैप दो शांसदी शाषन परनाली होवे ता ओधो फिर कॉन कर देआं कॉन कर देए धाएड़ आफ दा स्टेट ऐड़ अफ्टाइट इस प्रेजिडेंट भेड़ अफड़ गॉवन्मेंट इज प्राइम निस्टर राश्टरपती परदा अनमंत्री दी शला अते हना तो चुल मेरा मेननू लगपग 11 देन हो गए इस पेपर नू सेट कर दीनू मैं लगपग 11 तो 12 देन लाके पेपर नू सेट कर आशी ता एस पेपर नू संबार के रखने फोटों जड़ा के रखनी इस पेपर दी ठीक है सो एचीज अगला पॉइंट है संसदी लोग जी आता बहुत बदीया स्वाल है दुबारा फिर जूम कर दे साड़ा आखरी स्वाल है मूँ दुखन लागया बोल बोल के पानी पी लिए मड़ा जाग पानी पी लिए मड़ा जाग पान्सदी सरकार राष्ट्रपती सरकार फेडरल थे एक सार चारे चीज़ां करेंगा निक लास देविच युनीटरी थे फेडरल करके आए सब तो बला सामसुदी सरकार कॉलेक्टिव रिस्पॉंसबिलिटी पारलेवेंटरी गवर्नमेंट सारे बंदे समूहिक तौर ते जिम्मेबार ने आगला पोइंट양 राष्ट्रपती सरकार की केंदि यह जित्थे प्रेड़ेंशल गवर्नमेंट है ओकी केंद Ten यह शक्तियां दा वख्रापान शक्तियां दा वख्रापां सेप्रेशन ओफ पावर प्रेजिदेशल गवर्नमेंट अगला पॉइंट की है थेडरल सिस्टम की कि यह चाहिए है डिवीजन आप पावर शक्तियां दा वक्रापन सेपरेशन एक अलग चीज आ डिवीजन एक अलग चीज आ सेपरेशन दा मतलब किया के पावर जड़ी ओवखो वखर कर करके दिखती जान दिया साधे फैडरल स्ट्चर दे विचे पावर डिवाइड किती ज पर नाड़ी मतलब एक आतमक शाशन पर नाड़ी एक अतमक दा मतलब की यह सेंट्रलाइजेशन आप पावर पॉइंट एक जगा ते पावर जड़ी है गिया वेस्ट कीती गई है बिलकुल जी बिलकुल शाबाश चल एक होर रिने इन सवाल पार्त दे सभी आन वेच्ट शब्द संगी जड़ा सब्दा फैडरल सब्द है एन्नु कितदे वरत्याग dedic ना प्रेंबल जण यह ते ना एत्थे ड़ेफिनीटली किते भी नीई इस वाल में तो आनु बारी बारी धस्यां चींगी कित भी जेड़ा परस्तावना दा शब्द फेडरल शब्द उन नहीं वरत्या गया ता आपकाल नू चौंती में कौश्चन पाव के पैंती में कौश्चन तो कॉंटीनू कर दियांगे सो मैं तो नू पेडिएफ शेर कर दिनिया अजली क्लास बहुत जाला जोर लाओ कासी दो ते एक इंग्लेश टीचर हुंदे सी वो साउथ इंडियन से गया हना उन्हाने बड़ा मतलब उन्हाने जड़ा एक्सेंट सीगा वी साउथ इंडियन हुंदा सीगा जद वसी कहने मैं सनुछ आईदा है we are servants our duties to serve मैंने बड़ा इस तरीक के नल कहना चलो जी मिल दिया